नमस्कार and welcome you all to Study IQ. मैं हूं prashant dhawan. Now usually CNN, US media outlet CNN, जो आप कह सकते हैं ना सिर्फ यूएसए का, दुनिया का सबसे बड़ा News आउटलेट है, इंडिया के बारे में ज्यादातर पॉजिटिव News पब्लिश करते नहीं है, मगर रिसेंटली इन्होंने खुल के कहा है कि इंडिया ने, प्राइमरली प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जब इंटरवेंशन करी, उसी के बाद रशिया ने अपने प्लान्स चेंज किए और न्यूक्लियर बॉम्ब को यूज करने का जो प्लान है इसे ड्रॉप कर दिया था। यहां पर आप देख पाएंगे article, India's intervention made Putin abandon, abandon होता है छोड़ देना, use of nuclear weapons in Ukraine, नहीं तो रशिया अपनी तरफ से काफी हद तक तैयार था। नाउ इसके बारे में आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिलेंगे, मगर जो मेन रिपोर्ट है सीएनएन की, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूं। बहुत इंफॉर्मेटिव है और इससे ना हमको एक बहुत अच्छा आइडिया लगता है कि आज के समय इंडिया की पोजीशन क्या है जियोपॉलिटिकल ऑर्डर में, इंडिया की इंपॉर्टेंस क्या है। काफ़ी बार यूक्रेन के विषय में यूरोप में इंडिया की आलोचना की जाती है कि इंडिया ने उतना नहीं किया यूक्रेन के लिए जितना करना चाहिए था, जबकि वेस्टर्न मीडिया आज के समय खुद ही कह रहा है कि इंडिया ने लिटरली यूक्रेन को न्यूक्लियर बॉम्ब से बचा लिया था। अगर इंडिया इंटरवेंशन ना करता तो हो सकता है एक बार को पुतिन न्यूक्लियर वेपन्स यूज कर लेते। नाउ इस रिपोर्ट की जो मेन हेडलाइन है, यहाँ पे आप देख पाओगे सीएनएन के कॉरेस्पॉन्डेंट कह रहे हैं कि बिल्कुल यूएस तैयार हो चुका था 2022 में एक पोटेंशियल रशियन न्यूक्लियर स्ट्राइक के लिए इन यूक्रेन। अब यहाँ पे आप अगर सोच रहे हैं कि यूएसए को क्या प्रिपरेशन करनी थी, देखिए इसके बारे में कई रिपोर्ट्स पब्लिश हो चुकी है कि यूएसए के कई फॉर्मर सोल्जर्स या फिर कई सोल्जर्स अनऑफिशियल तरीके से यूक्रेन में मौजूद हैं। तो यूएसए ने अपनी तरफ से उनको निकालना स्टार्ट कर दिया था और एक प्लान तैयार कर लिया था कि कल को जब एसिड रेन होगी, न्यूक्लियर बॉम्ब यूज करने के बाद के जो साइड इफेक्ट्स होते हैं लंबे समय तक जो रहते हैं, उनसे कैसे जूझना होगा, मेडिकल एड कैसे प्रोवाइड करेंगे यूक्रेन को। यूएसए ने हार्ड वर्क के साथ इसकी प्रेपरेशन करनी शुरू कर दी थी। अब यहाँ पे आपका सवाल आएगा कि 2022 में ऐसा क्या हो गया था कि एक बार को रशिया ने न्यूक्लियर वेपन्स यूज करने का सोच ही लिया था। देखिए 2022 से लेकर 2023 की जो शुरुआत थी रशिया के लिए एक बहुत ही कठिन पीरियड था। कंपैरेटिवली अगर मैं बोलूँ आज के समय रशिया एक बहुत स्ट्रॉन्गर पोजीशन पे है। इसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि इसराइल हमास की वॉर की वजह से ना यूएसए के बहुत सारे रिसोर्सेज अब बढ़ गए हैं। यूएस अब उतना फोकस नहीं है यूक्रेन वॉर पर जितना एक टाइम पे हुआ करता था, क्योंकि आप 2022 के आसपास देखो ना तो यूक्रेन की सेना इतनी तेजी से आगे बढ़ रही थी कि एक बार को लग रहा था कि जो रशिया का ऑक्यूपाइड खेरोसान रीजन है, जो रशिया ने कब्जा रखा है यूक्रेन का रीजन खेरोसान, इसे यूक्रेन वापस ले सकता था। ये एक बहुत ही बड़ी पॉसिबिलिटी लग रही थी। उसके अलावा आपको याद होगा प्रिगोजिन के बारे में। प्रिगोजिन पुतिन के बावर्ची थे। रशिया की जो अनऑफिशियल आर्मी है वैगनर ग्रुप, उसको लीड कर रहे थे यूक्रेन में। उन्होंने भी बगावत कर दी थी, अपने टैंक्स मॉस्को की तरफ मोड़ लिए थे। तो रशिया काफी प्रेशर में था। व्लादिमीर पुतिन जेन्युइनली बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और इस टाइम ना एक बार को एंटिसिपेट किया जा रहा था कि रशिया एक बार को अपना जो न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम है इसका यूज कर लेगा और एक टैक्टिकल न्यूक्लियर बॉम्ब यूक्रेन में ये एक्सप्लोड कर देंगे। जहां तक बताया जा रहा है कोई ऐसा नहीं है कि बड़े स्केल पर कीव पर ये बॉम्ब एक्सप्लोड करने वाले थे। रशिया प्राइमरली यूक्रेनियंस को डराने के लिए एक टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन यूज करने वाला था। और अक्टूबर 2022 में रशिया ने इसके इंडिकेशंस यूएस, फ्रांस, यूके समेत कई कंट्रीज को दे दिए थे। यहाँ पे आप देख पाओगे इस आर्टिकल में लिखा है कि अक्टूबर 2022 में रशिया के जो रक्षा मंत्री हैं सर्गेई शोइगु, इन्होंने लगातार फोन कॉल्स किए यूएस को, यूके को, फ्रांस को, टर्की को और ये कहा कि देखिए कीव, कीव, कीव मतलब कि यूक्रेन की कैपिटल, यहाँ से एक डर्टी बॉम्ब का अटैक हो सकता है रशिया पर और अगर रशिया को कंफर्मेशन मिल गई कि ये अटैक होने वाला है तो उससे पहले रशिया ही एक टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन यूज़ कर सकता है। तो ये जो कंसर्न था ना लगातार बढ़ा हुआ था और यूएस ने उस वक्त इंडिया समेत चाइना को भी ये कहा कि प्लीज़ रशिया को समझाइए टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन यूज़ ना कर ले, इससे वॉर कहीं और ही चली जाएगी। यहाँ पे आप देख पाओगे सीएनएन ने अपने आर्टिकल में ही कहा है कि US sought to enlist the help of non allies. हमारा देश इंडिया एलाई नहीं है यूएसए का, एलाई होता है ऑफिशियल फ्रेंडली कंट्री। जिस तरीके से फ्रांस एलाई है यूएसए का, यूके एलाई है, हम लोग नॉन एलाई कैटेगरी में आते हैं। तो यूएसए ने हेल्प मांगी चाइना और इंडिया दोनों की और ये कहा कि आप प्लीज़ डिस्करेज करिए रशिया को कि ऐसा अटैक ये ना कर दे। और यहाँ पे आप देख पाओगे यूएसए के एक सीनियर एडमिनिस्ट्रेटर इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि one of the things we did was not only message them directly but strongly urge them. हमने उनको गुहार लगाई कि प्लीज़ आप रशिया से लगातार बात करिए, उनको ये बात समझाइए कि न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ ना हो जाएं। और उसके बाद यूएस ऑफिशियल्स ने ये कहा कि जो आउटरीच और पब्लिक स्टेटमेंट थी चाइनीज लीडर शी जिनपिंग की और Indian prime minister Narendra Modi ji की, इससे क्राइसिस काफ़ी हद तक एवर्ट हुआ। ना शी जिनपिंग ने कोई खास पब्लिक स्टेटमेंट दी नहीं थी। पीएम मोदी की जो एक स्टेटमेंट थी ये बहुत इंपॉर्टेंट थी कि this is not an era of war. इसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रेशर आया रशिया पे, क्योंकि रशिया को ये पता था कि इन पर सैंक्शंस ऑलरेडी लगे हुए हैं। इंडिया चाइना ने अगर कल को अपनी मार्केट का एक्सेस रशिया के लिए बंद कर दिया ये कहकर कि आपने तो अपने से छोटे कंट्री पर जिसके पास न्यूक्लियर वेपन थे भी नहीं, उस पर आपने टैक्टिकल न्यूक्लियर बॉम्ब यूज कर दिया, उसके बाद रशिया बहुत ज़्यादा आइसोलेट हो जाता। इंडिया चाइना ने एक बात क्लियर कर दी थी कि ये न्यूक्लियर वेपन्स का यूज़ एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो रशिया को मजबूरी में अपना प्लान चेंज करना पड़ा। और सबसे ज़्यादा अजीब बात मुझे पता है क्या लगती है दुनिया के बारे में, दुनिया इतनी अनफेयर है। और मुझे पर्सनली आप मुझसे पूछे ना, ह्यूमैनिटी की सबसे बड़ी कमज़ोरी अगर आप मुझसे पूछे तो वो रेसिज्म है, नस्ल भेद। ये जो रेसिस्ट मेंटेलिटी है ना, आज भी यूरोप में एग्जिस्ट करती है। आप सोच कर देखिए, इंडिया चाइना ने लिटरली यूक्रेन को न्यूक्लियर बॉम्ब से बचा लिया। ये बात अगेन अमेरिकन मीडिया खुद कह रहा है।
उसके बाद भी ना 2023 जब आया तब ज़ेलेंस्की के जो एड है, जो इनके मेन एडवाइज़र है मिखाइलो पोदोलियाक, इन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान ये कह दिया था कि जी इंडिया और चाइना के लोग ना इंटेलेक्चुअली काफ़ी कमज़ोर लोग हैं, इनको समझ नहीं आती चीज़ें, स्पेशली मॉडर्न वर्ल्ड की जो अंडरस्टैंडिंग है इन कंट्रीज़ में है नहीं।
В чем проблема Индии, Китая и так далее? Проблема этих стран в том, что они не анализируют последствия собственных шагов. Слабый интеллектуальный потенциал этих стран, к сожалению. Да, они вкладываются в науку. Да, Индия послала сегодня э, луноход, да, и э, уже ездит по поверхности Луны, но это не говорит о том, что эта страна точно понимает, что такое современный мир. Эти страны сегодня на этой войне зарабатывают, эффективно зарабатывают, точно так же, как Турецкая республика. И это, в принципе, национальные интересы. Красиво звучит. Мы соблюдаем потребности наших национальных интересов. Ну, получат они возможность купить дешевле сырье.
कमाल है वैसे अपने आप में कि यूक्रेन की लिटरली इतनी बड़ी हेल्प करने के बाद भी ऐसी स्टेटमेंट्स इनके लोगों की तरफ से आई है। और हमारे विदेश मंत्री जब भी यूरोप में जाते हैं, किसी भी कंट्री में जाते हैं ना, तो कोई ना कोई यूक्रेनियन रिपोर्टर या फिर प्रो यूक्रेन रिपोर्टर एक सवाल पूछता ही है कि आप मतलब इंडिया ऑयल क्यों परचेज करता है रशिया से, और हमें समझाना पड़ता है कि देखिए इसके पीछे लॉजिक क्या है। और it's really sad, overall it's really sad. और मैं उम्मीद करता हूं कि इस न्यूज़ को आप सर्कुलेट करोगे, आप सोशल मीडिया पे इसके बारे में बात करोगे कि ये इंडिया का रोल है। मैं आपको बता दूं, हम इंडिया की जो इम्पोर्टेंस है जियोपॉलिटिकल फील्ड में, इसे इतना डिस्कस करते नहीं हैं जितना डिस्कस करना चाहिए। तो please share this news article की फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में, सोशल मीडिया में एक बार को शेयर करिए कि ये इंडिया ने किया था यूक्रेन के लिए। और इस बात को अमेरिकन मीडिया भी, सीएनएन भी अपनी रिपोर्ट्स में, बुक्स में, इनकी बुक्स पब्लिश हुई है इसके बारे में, ये मैं आपको अलग से दिखा सकता हूँ, इसको बार-बार कंफर्म करते हैं। So this is the positive impact India has on the entire world. तो ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.